हेलो दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल भीके सर मस्ती में एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है जो कबिनेंट में एक बैठक हुई थी उस बैठक को ले करके क्या गाइडलाइंस आई है नई अपडेट के साथ आपके 6 पॉइंट के साथ नई गा अचा हम इस वीडियो के माध्यम से आपको करने जा रहे हैं बताने जा रहे हैं आप लोगों से रिक्विस्ट है कि ये कि बहुत बड़ी खबर आप लोगों के बिच निकल के आ गई है और आप लोग को जितना जल्द हो सके हमारे चैनल से जूर जाए और वीडियो को इतना लाइक कर दे क्योंकि ऐसा खबर अभी तक आप लोग नहीं सुने होंगे कि ये सरकार आपको क्या करने जा रही है और क्या बदलाव कर दी है कैबिनेट बैठक की नई गैडलांज के साथ एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आगया बहुत बड़ा इंपोटेंट वीडि लिए वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं शुआ घोसना के आन्पियम डेट भी निकल गई उसके बाद सत्यापन मांचितर की वी डेट निकल गई उसके बाद आपत्ती करने के लिए आपका समय निर्दार्ट कर दिया गया है उसके बाद सुधारने के ल काल दिया गया है थोड़ी लाइट की प्रोब्लम है लेकिन आप लोग को इतना भी ज्यादा दिक्कत नहीं है आप लोग को पता चल जाएगा और आवाज आपको हमारी किलियर ली सुनाई दे रहा है तो अब आपका सबसे बड़ा अपडेट जो आप निकल के आ गया कैबिने से इसलिए आप से रिक्वेश्ट है कि अगर अभी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राब कर के वीडियो को लाइक करके वीडियो को सेर कर दीजिए ताकि सभी लोग जितने भी लोग बेचयन थे सर्वे को ले करके ricalगजात को ले करके उनी सभी लोगों को पता चल जाए कि आखिर बिहार सरकार ने क्या कदम उठा ली है क्या फेसला दे दिया क्या उठार्ण मार लिए इसके पीछे क्या साजीस है पूरी कहानी इसी वीडियो के माध्यम से हम लोग attachments करने वाले हैं जानने वाले हैं चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी चैनल अगर नहीं सब्सक्राइब किया है तक कर लिजे वीडियो को लाइक जरूर दबा दिजे सबसे फश्ट नमर में बात करते हैं कि स्वगोसना स्वगोसना पत्र जमा करने की समय जो आपको दिया गया है 180 कारिय दिवस दिया गया है 180 का मतलब होता है आपका लगभग लगभग 7 महिना अगर 180 केवल दिवस दिया जाता तो आपका होता 6 महिना के लगभग और कारिय दिवस जोरा गया इसका मतलब हो गया कि पूरा महिना याने कि जितने आपका छुटी उ जमीन का स्वगुसना पत्र देंगे कि ये जमीन मेरा है यानि कि प्रपत्र दो देंगे उसके लिए आपका एक 180 दिन मिला यानि कि साथ महीना आज से आपको मिला कितना साथ महीना मिल गया उसके बाद बात करते हैं कि सत्यापन मांचित्र यानि कि आपका मांचित्र सत्यापन करने के लिए आने कि आपके नक्सा जो है पहले जो नंबर दीजिएगा पलोट का उसको सत्यामपड करने के लिए 90 कारिया दिवस आपको दिया गया है 90 कारिया दिवस के मतलब हो गया कि आपको सरह तीन महीना के लगभग लगभग आपका आज से समय मिल चुका यह आपका कड अप्ति करते हैं किसी plot को ले करके किसी जमीन को ले करके तो उसको सुधारने के लिए वीभाग को दिया गया है साठ करेदीवस, यानि कि आपको अजा numéro 8 महीना में आपस्थ गया और हाई महीना में आप दे सकते हैं उसके बाद ₹ अरहाई महिने के बाद विभाग को अरहाई महिना लगेंगे उसको सुधारने में, अब सुधार करने में अरहाई महिने लगेंगे, अरहाई महिने इधर, अरहाई महिने इधर, पाच महिने ये भी गया, उसके बाद नक्सा का सत्यापन, यानि कि जो नक्सा आप दिजिएगा उसका सत्यापन किया जाएगा कि यह जमीन कितना है और कितना डिसमील जमीन है और इसको कितना चरहाए जाए यह सब सत्यापन करने के लिए आपका समय दिया गया है 90 कारिया दिवस 90 कारिया दिवस के मतलब फिर आपका हो गया सरह तीन महिन्ना तो यह सारे समयों को जोडते इतना खुक करके आपको मतलब चुपके-चुपके से साजीस के तहत एक पत्र के जड़िये एक नोटीस के जड़िये धीरे धीरे डाइरेक्ट अगर कहिएगा किशान को पबलिक को तो थोरा सा हरकंप मचेगा क्याओ कि जितना हरकंप मचाकर कि आप किसी को बाहर से बुलाए थे पंजाब से दिली से हरियना से महराष्ट गुजर समय को ऐसे गुप्त माध्यम के साथ मने दर्साया गया है आज के बैठा के लिए करके कि ताकि आपको कुछ पता ना चले और आप लोग इसी में उल्जे रहे समय को ले करके समय बढ़ाते बढ़ाते दूजर पचीस खतम कर दिया जाएगा और 26 को एंट्री मारेगा और 25 मे नए चुनाओ के साथ अगर सरकार बदलती है तो जो नया सरकार आएगी आचानक फिर ओ सर्वे पर काम नहीं करेगी क्योंकि ओ भी कदम उठाएगी तो समझ के उठाएगी तो समझे कि ये सर्वे आपका नहीं होगा सर्वे गया आपका कोल डेश्टोर में हमेशा के लिए ठंड़क में बैठ गया अगला आपका बात करते हैं कि ये करिब करिब दौजर चबिस तक जाएगा उसके बाद हवाई सर्वेक्षन हवाई सर्वेक्षन कि मनें नहीं समझ रहे हैं इसका मतलब हुआ कि हवाई सर्वेक्षन जैसे ड्रोन को उराया जाता है और उपर के धीम से देख करके फिर उसको नया नकसा तयार किया जाएगा ये नकसा त्यार करने में आपको समय लगेगा द्वजर चबविस के पहले कोई नकसा तयार नहीं होगा और चब़ीस से पहले 25 में चुनाव है जिसको को लेकरके सभी लोग सरकार को या तो, eternity करेंगी है सरकार यही रहेगी तो फिर अपना दीरे दीरे डिसीजन लेगी तो आज के कबिनाइट के बैठक में आपको यतना 6 टॉपिक को मिल करके और हमेशा के लिए सर्वे को क्या किया गया बंद कर दिया गया करीब करीब 2 साल के लिए अब आप 2 साल तक लिए आप आसान अराम से कहीं भी अपना काम कीजिए इसके पीछे चक्कर में ना परें अब आपको समय भी दे दिया गया है परपत्र जमा करने के लिए एक सवस्यन की 7 महिना अब आज से आपको 7 महिना मिल गया पूरे टीटेल्स आप अराम से सुन करके वीडियो रोक करके लिख सकते हैं वीडियो को लाइ